अस्सलामुअलैकुम, welcome back to Maa ki Bavarchi. तो आज जो है बनेगी तीन चीज़ें। तीन चीज़ों में है ये फ्राइड राइस है, Egg Fried Rice और Tandoori Gobi है और पापड़ वाली चाट है। तो एकदम हेल्दी चीज़ें बनेंगी। तो बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर Tandoori Gobi के लिए तो इसको क्या करेंगे, पहले तो गोभी को ब्लांच करेंगे। गोभी एक बड़ी साइज़ की जो गोभी होती है, बड़ा वाला फूल, वो ले लिया, उसको अच्छे से काट के धो लिया तीन चार पानी से, और उसके बाद जो है इसको ब्लांच करेंगे। एक वॉक पैन लिया है मैंने, तो उसमें दो तीन कप पानी डाला और उसमें डाल दिया थोड़ा सा नमक के साथ गोभी। गोभी डालने के बाद एक दो तीन उबाल आने दूँगी, उसके बाद इसको छान लेंगे। और यहाँ पर बनाएंगे तंदूरी वाला मैरिनेशन। तो एक बर्तन में जो है दही ले लीजिए, वन फोर्थ कप, उसमें डाल देंगे दही। और दही में जो है हाफ़ टी स्पून जितना ये हल्दी का पाउडर, ज़ीरा पाउडर आधा चम्मच, वन टीस्पून धनिया पाउडर और वन ही टीस्पून ये अपना क्या बोलते हैं इसको, ज़ीरा, अजवाइन, सॉरी अजवाइन डाल दीजिएगा और गरम मसाला। थोड़ा सा मैंने धनिया पाउडर ज़्यादा डाला है, तो अजवाइन जो है एक चौथाई चम्मच डाली हुई है। और लाल मिर्च का पाउडर, इसकी रंगत भी अच्छी है और तीखापन भी अच्छा है। तो इसमें डाल दिया है डेढ़ चम्मच भर के लाल मिर्च का पाउडर और वह वन फोर टी स्पून जितनी कसूरी मेथी ये डाल दी है। और ये डालने के बाद जब तक ये डाल रहे हैं तो इसमें उबाल आ चुका है, तो इसको छान लेंगे। ठंडा पानी ज़रूर डालिएगा वरना ये ज़्यादा गल जाएगी गोभी। तो यहाँ पर अच्छे से गोभी भी ब्लांच हो चुकी है, तो इसमें डाल देंगे काली मिर्च कुटी हुई आधा चम्मच के करीब, तंदूरी रंग, और इसमें जो है नमक, कोयले का धुआं भी ज़रूर दीजिएगा, मैं भूल चुकी थी देना, तो ये डालना है। और लेमन जूस डाल दीजिएगा, आधा लेमन का जूस या फिर एक, छोटा है तो एक, बड़ा है तो आधा डाल दीजिएगा। और इस इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। लहसुन अदरक मैंने बाद में डाला है। और ये डालने के बाद जो ब्लांच की हुई गोभी है वो डाल देंगे, और बेसन, सॉरी बेसन डाल देंगे दो चम्मच, टू टीस्पून ये डाल देना है। और कॉर्नफ्लावर भी डालना है ताकि मसाला इस इस पर चिपक जाए अच्छी तरीके से। तो ये डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद इसमें डाल देंगे गोभी। और लहसुन अदरक जो है हमेशा थिक पेस्ट ना डालिएगा, थोड़ा सा उसमें पानी, हल्का सा एक चम्मच पानी में डाइल्यूट कर लीजिएगा। पीसते वक्त आप थिक पेस्ट ही पीस के रखिए, जब आप इस्तेमाल करें तो एक चम्मच पानी ज़रूर मिलाया कीजिए, एकदम गाढ़ा गाढ़ा भी अच्छा नहीं लगता। तो ये डालने के बाद गोभी डाल दी, उसको अच्छे से मिक्स कर लिया। अब डाल देंगे इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट, एक टेबल स्पून जितना लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया है। तो यहाँ पर जैसे देख सकते हो एक टेबल स्पून जितना लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया, मिर्च मसाले अपने हिसाब से। तो ये डालने के बाद इसमें डाल देंगे कॉर्नफ्लावर, वो भी दो चम्मच, एक टेबल स्पून। ये डालने के बाद इसको मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। और यहाँ पर चावल मैं बॉईल कर रही हूँ फ्राइड राइस के लिए। और प्याज जो है थोड़ी सी अच्छी चटपटी किस्म की प्याज बनाएंगे, तो इसके लिए लच्छेदार प्याज लीजिएगा, उसमें चिल्ड वाटर में डाल के रखिएगा ठंडे पानी में। और उसके बाद उसमें नमक, मिर्च, चाट मसाला, हल्का सा गरम मसाला और नींबू का रस ये डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। और ये मसाले वाली प्याज जो है बनकर तैयार हो जाएगी सलाद के लिए Tandoori Gobi के साथ। तो यहाँ चावल अच्छे से बॉईल कर लिए हैं और यहाँ गोभी को फ्राई करेंगे। और ये गोभी के लिए एक नॉन स्टिक का पैन ले लीजिएगा और उसमें सारी गोभी मत डालिए, आधी आधी करके फ्राई कीजिए। यहाँ पर मैंने पूरी डाल दी थी, थोड़ा सा अच्छे से हो गया तो उसके बाद थोड़ी सी बस निकाल ली। उसके बाद दो टाइम करके मैंने इसको फ्राई किया क्योंकि ये ज़्यादा है इस वजह से वो पैन थोड़ा सा इसमें छोटा पड़ गया। तो यहाँ पर अच्छे से माश के पापड़ जो है इस तरीके से मैं इसमें भून रही हूँ। तो ये भुने papad ki chaat है। तो यहाँ पर ये अच्छे से बस इसको भून लेंगे। इसको फ्राई भी कर सकते हो आप, भून के भी बना सकते हो। थोड़ा सा भूनेंगे तो हेल्दी वर्जन बन जाएगा, फ्राई करेंगे तो यहाँ पर इसको कोयले का धुआं भी ज़रूर दीजिएगा आप इसमें Tandoori Gobi के लिए। तो इसको आप अवन में भी ग्रिल कर सकते हो, बस इसको स्क्रीवर्स में स्क्रीव कर दीजिएगा अच्छे से पिरो के, ऊपर नीचे का ग्रिल ऑन करके एक बीस में सात आठ मिनट, बीस मिनट तो ज़्यादा बोल रही हूँ, सात आठ मिनट में ये हो जाएंगे क्योंकि ब्लांच की हुई है तो इस वजह से। तो ये अच्छे से पापड़ छः से सात पापड़ को इस तरीके से अच्छे से भून लेंगे। बीच बीच में चम्मच चलाते रहिएगा वरना ये नीचे लग सकता है। तो नॉन स्टिक का पैन होने से एक फ़ायदा है कि कम तेल में अच्छी चीज़ बनकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर जैसे देख सकते हो अच्छे से थोड़े से बस मैंने यहाँ पर निकाल लिए हैं क्योंकि ज़्यादा एक टाइम पे नहीं हो पा रहा था। तो यहाँ पर मैंने वॉक पैन रख दिया है, वॉक पैन में अच्छे से गर्म हो जाए। फ्राइड राइस की यही निशानी है, जो भी चाइनीज़ बनाए कभी भी आप तो वॉक पैन को अच्छे से गर्म कीजिए। कोई भी चीज़ बना रहे हो जो उसको अच्छे से गर्म कीजिए, लोहे की हो तो ज़्यादा बेहतर है। तो यहाँ पर मैं मसाला इकट्ठा कर रही हूँ, तो फ्राइड राइस के लिए है ये। तो उस एक प्लेट में मैंने रख लिया है थोड़ी सी आधा चम्मच जितनी लाल मिर्च, नमक, चाइना सॉल्ट, ये चाइनीज़ सॉल्ट जो बोलते हैं, चिकन मसाला या फिर गरम मसाला, और आधा एक चम्मच जितनी काली मिर्च। और यहाँ पर एक ये जो है डेढ़ पाव चावल के लिए मैं बना रही हूँ। तो उसके लिए तीन अंडे, थोड़े अच्छे बड़े साइज़ के अंडे हैं। थोड़ा सा मैंने दो तीन चम्मच पानी भी डाला हुआ है। तो वो डालने के बाद अंडे फोड़ लीजिएगा इस तरीके से। अंडे को अच्छे से बीट करना है, एकदम सीधा डायरेक्ट फ्राई पैन में नहीं डालना। तो इस वजह से जब तक ये सारी चीज़ें करेंगे तो अच्छे से कढ़ाई भी गर्म हो जाएगी। एकदम तेज़ आंच पे इसको बनाना है। तो यहाँ पर तीन चार टेबल स्पून जितना मैं ऑयल डाल रही हूँ। ऑयल डालने के बाद बस इसको अच्छे से स्प्रेड कर लीजिएगा इस तरीके से और इसमें डाल देंगे अंडे। अंडों को जो है फ़ौरन आपको चम्मच नहीं चलाना, थोड़ी देर रहने दीजिए, हल्का सा बस अच्छे अच्छे से पक जाए अंडे। ज़्यादा इसको छोटे छोटे चंक्स में भी नहीं करना, अच्छे खासे मोटे मोटे चंक्स रखेंगे तो दिखे बाद में भी फ्राइड राइस का, Egg Fried Rice का जो है अंडा नज़र आना चाहिए। एकदम भुर्जी टाइप में ना कर दीजिए। तो हल्का सा भी इसमें मुझे इसमें तंदूरी इसमें भी कम लगा तेल, तो हल्का सा एक चम्मच जितना ऑयल उसमें भी डाल दिया। तो हल्का सा तोड़ लीजिएगा हल्के हाथ से, ज़्यादा इसके टुकड़े ना कीजिए। तो यहाँ पर सब्जियों में तो एक प्याज है, आधा गाजर है, थोड़ी सी शिमला मिर्च है और गोभी है, सॉरी पत्ता गोभी है, कैबेज है थोड़ी सी एक मुट्ठी के करीब, और शिमला मिर्च थोड़ी सी और बीन्स थोड़े से। ये डाल दिया, करी पत्ते के साथ डाला हुआ है। ये डालने के बाद थोड़ा सा अंडा पक जाए और इसके बाद डाल देंगे ये सारी सब्जियाँ। सब्जियाँ डालने के बाद अच्छे से इसको पका लिया एक दो सेकंड के लिए। लहसुन अदरक डाल दिया एक बड़ा चम्मच, एक टेबल स्पून भर के। तो ये डालने के बाद बस इसको अच्छे से पका लेंगे हल्का सा। ये सब जो है हाई फ्लेम पे चलना चाहिए काम इसका, तो एकदम फटाफट ये बनकर तैयार हो जाएगा। बॉइल्ड चावल है आपके पास या फिर बचे चावल के साथ भी बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें डालने के बाद इसमें डाल देंगे जो बॉइल्ड राइस है वो। यहाँ पर मैं सोना मसूरी चावल इस्तेमाल कर रही हूँ, जो आपके पास मौजूद हो वो इस्तेमाल कर लीजिएगा। ये डालने के बाद इसको क्या करेंगे, अच्छे से फ्राई करेंगे चावल को भी एक दो सेकंड के लिए, क्योंकि सब कुछ गर्म है इस वजह से। तो फ़ौरन ही जब पकाएं आप तो फ़ौरन ही इसको ताज़े चावल के साथ मत बनाइएगा, हल्का सा इसको ठंडा कर लीजिए चावल को, क्योंकि ताज़े अगर दम होते दम होने के बाद ही हम लोग इस तरीके से चम्मच चलाएंगे तो चावल टूट जाएंगे। तो इस वजह से हल्का सा हवा लगने दीजिए चावल को, उसके बाद ही ये सारी चीज़ें करेंगे। जो मसाले रखे थे वो डाल दिए, लाल मिर्च, नमक, गरम मसाला, काली मिर्च वो, और सॉसेस की बारी। सॉसेस में जो है vinegar two tablespoon, two tablespoon ही सोया सॉस, टू टेबल स्पून ही ग्रीन चिली सॉस, ये डाल दिया। बस इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और ये हमारा बनकर तैयार हो जाएगा fried rice, egg fried rice. तो ये डाल दिया। अब इसको अच्छे से मिक्स करना है और इसको सर्व कर देंगे। तो बहुत ही बेहतरीन किस्म का, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए एकदम बेहतरीन और वेजिटेबल्स भी है इसमें, एकदम ज़्यादा तीखा भी नहीं है, अपने हिसाब से मिर्च मसाले रख सकते हो, क्योंकि ये मैंने तीखा बनाया बहुत अच्छा चटपटा किस्म का Tandoori Gobi, तो इस वजह से इसमें मसाले मैंने कम रखे हैं। हरी मिर्च भी डाली हुई है इसमें, ये बात याद रखिएगा, हरी मिर्च मैं भूल गई थी बोलना, तो फ्राइड राइस में हरी मिर्च भी डाली हुई है, वो भी एक हरी मिर्च डाली है अच्छी सी तीखी वाली, उसको भी मोटा मोटा काट के डाला है। तो ये डालने के बाद सब्जियों के साथ ही ये डाल दिया और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और एक दो मिनट अच्छे से इसको फ्राई करेंगे, चावल को अच्छे से टॉस कर लेंगे। तो ये जो है Tandoori Gobi तैयार है, अच्छे से इसका कलर आ चुका है अच्छे से नीचे से। तो इसमें डाल देंगे वो प्याज वाली, मसाले वाली प्याज और इसको सर्व कर देंगे। और यहाँ पर पापड़ वाली चाट के लिए फ्राइड राइस भी बन चुका और ये Tandoori Gobi भी बन चुका। तो इसके लिए चाट के लिए यहाँ पर सब्जियाँ हैं। सब्जियों में है गाजर एक, एक खीरा एक, प्याज एक और टमाटर एक। ये सारी चीज़ें बारीक एकदम चॉप कर ली। एक आलू बॉईल किया हुआ वो, तो इसमें जाएंगे मसाले। मसालों में है चाट मसाला दो चम्मच भर के, दो से ढाई चम्मच मैंने डाला हुआ है। जो बची थी गोभी वो डाल दी फ्राई होने के लिए, जब तक फ्राई हो जाएगी। तो ये डालने के बाद इसमें डाल देंगे गरम मसाला वन फोर टीस्पून, हल्का सा हल्का एकदम हल्का सा डालिएगा। तो ये डालने के बाद नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो चाट मसाला डाला हुआ है तो हल्का सा देख के ही डालिएगा, क्योंकि चाट मसाले में नमक होता है इस वजह से। तो इसमें डाल देंगे लाल मिर्च वन फोर टीस्पून जितनी ही लाल मिर्च, क्योंकि जब मैं प्याज और ये सारी चीज़ें पीस रही थी तो एक हरी मिर्च इसके साथ भी पीस ली थी, चॉप कर ली थी सॉरी। और इसको बस अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद इसमें डाल देंगे जो भुने हुए पापड़ हैं वो, हल्का सा देखिए इस तरीके से क्रश कर लीजिएगा, हल्का सा क्रश कर लिया। क्रश करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करना है और सर्व कर देंगे। और ये हमारी तीन चीज़ें बनकर तैयार हो जाएंगी। और यहाँ पर जो है Tandoori Gobi ऑलमोस्ट जो है बनकर तैयार हो जाएगी है। मिर्च मसाले अपने हिसाब से बच्चे खा रहे हो तो थोड़ा सा मिर्च मसाले अपने हाथ में है, थोड़ा सा कम कर लीजिएगा। ये बहुत हेल्दी चाट है और किस तरह की आप और चाट देखना चाहते हो वो भी कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। तो ये हेल्दी वर्जन है थोड़ी सी। तो यहाँ पर फ्राइड राइस भी सर्व कर देंगे और ये भी सर्व कर लेंगे चाट भी। तो किस तरह के और वीडियोस देखना चाहते हो वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और देखिए यहाँ पर चाट भी सर्व कर ली और प्लेलिस्ट में काफ़ी सारी वीडियोस हैं वो भी जाके ज़रूर देख लीजिएगा डिस्क्रिप्शन में। तो यहाँ पर फ्राइड राइस भी अपने सर्व कर लेंगे। और ये बहुत ही मिनिमल मसाले हैं, कम मसाले हैं, एकदम हलक को नहीं लगेगा, एकदम सॉफ्ट सा ये बनकर तैयार है। मैं ज़्यादा इसमें मसाले नहीं डाल रही हूँ। तो यहाँ पर इसको सर्व कर लेंगे। ये हो चुका तैयार हमारा fried rice. उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, इंस्टा पे फॉलो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर फैमिली में, फ्रेंड्स में, रिलेटिव्स में, ताकि वो भी बना के ज़रूर खा सकें। प्लेलिस्ट है Ramadan Recipes 2024 करके, वो भी जाके ज़रूर देख लीजिएगा। किस तरह की और वीडियो देखना चाहते हो वो भी ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बनाएं, खाएं, एंजॉय करें। अल्लाह हाफ़िज़।